भारत में मूर्ति पूजा जैनियों ने लगभग तीन हजार वर्ष पूर्व से अपनी मूर्खता से चलाई, जिससे उस समय तो आदि शंकराचार्य ने निजात दिलाई थी, परंतु उनके मरते ही उनको भी शिव का अवतार ठहराकर पेट उन पेट पूजा आदि होने लगी। इसी मूर्ति पूजा के कारण ही भारत में क्रूर इस्लाम की स्थापना हुई तथा भारत को परतंत्रता का मुंह देखकर अवनति के गर्त में गिरना पड़ा। अब भी यदि क्रूर इस्लाम से बचना चाहते हो तथा दुष्ट प्रकार से के मुसलमानों और ईसाइयों से दुनिया को बचाना चाहते हो तो श्री राम श्री कृष्ण के समान आर्य श्रेष्ठ बनो। सृष्टि की सबसे पुरानी पुस्तक वेद में एक निराकार ईश्वर की उपासना का ही विधान है। चारों वेदों के बीस हजार पाँच सौ उनानवे मंत्रों में कोई ऐसा मंत्र नहीं है जो मूर्ति पूजा का पक्षधर हो। वेदों के प्रमाण देने के बाद किसी और प्रमाण की आवश्यकता नहीं, परंतु आदि शंकराचार्य, आचार्य चाणक्य से लेकर महर्षि दयानंद तक सब विद्वानों ने इस मूर्ति पूजा की हानियों को देखते हुए इसका सत्य आम जन को बताया था। यच्चक्षुषा न पश्यति येन चक्षुषा पश्यन्ति तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि नेदं यदिदमुपासते। अर्थात जो आँख से नहीं देख पा पड़ जो आँख से नहीं दिख पड़ता और जिसे जिससे सब आँखें देखती है, उसी को तू ब्रह्म जान और उसी की उपासना कर। और जो उससे भिन्न सूर्य, विद्युत और अग्नि आदि जड़ पदार्थ है, उन्हीं की उपासना मत कर। यशात्मबुद्धि कुनपेत्रिधातुके स्वाधि सह एवं गोखराः। अर्थात जो लोग धातु, पत्थर, मिट्टी आदि की मूर्तियों में परमात्मा को पाने का विश्वास तथा जल वाले स्थानों को तीर्थ समझते हैं, वे सभी मनुष्यों में बैलों का चारा ढोने वाले गधे के समान है। जो मन परमेश्वर को छोड़कर किसी अन्य की उपासना करता है, वह विद्वानों की दृष्टि में विद्वानों की दृष्टि में पशु ही है। प्रतिमा स्वल्प स्वल्प बुद्धिनः सर्वत्र समदर्शिनः। अर्थात मूर्ति पूजा मूर्खों के लिए है, जबकि बुद्धिमान लोगों के लिए ईश्वर सर्वत्र व्यापक है। आप देख चुके हैं कि मूर्ति पूजा वेदों में नहीं बताई गई है और महर्षि मनु वेदों के विषय में लिखते हैं, नास्तिको वेदन वेद निंदकः। ओम श्लोक। अर्थात जो वेदों की निंदा, अपमान, त्याग, विरुद्धाचरण करता है, वह नास्तिक कह, कहता है।
बुद्धिमान इतने प्रमाणों व तर्क से समझ गए होंगे कि मूर्ति पूजा वेद विरुद्ध और शास्त्र विरुद्ध है। जो वेद को नहीं मानता वो सही अर्थों में नास्तिक है, भले ही वह ईश्वर को सदैव ढूँढने मंदिरों, मस्जिदों अथवा चर्चों में जाता हो। एक पक्षी को भी पता होता है कि कोई मूरत उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। कोई किसी मनुष्य की मूर्ति पर पेशाब कर देता है, बीट कर देता है, उससे डरता नहीं है। कोई मूर्ति का शेर हमें कभी खा नहीं सकता है, कोई मूर्ति का कुत्ता काट नहीं सकता, तो मनुष्य की मूर्ति मनोकामना कैसे पूरी करती है। मार्च 2016 में मुझे काशी विश्वनाथ जाने का अवसर प्राप्त हुआ। मंदिर में जाकर मैं एक कुएँ के पास खड़ा हो गया। वहाँ बहुत सारे पंडित घूम रहे थे। मैंने एक पंडित जी से कुएँ के इतिहास के विषय में पूछा तो उसने मुझे आश्चर्यजनक उत्तर दिया। उसने कहा, जब औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ पर हमला किया था तो शिवजी के शिवजी ने इसी कुएँ में छलांग लगाई थी। काशी विश्वनाथ के पंडित से ऐसा अपमानजनक उत्तर सुनकर मुझे आश्चर्य हुआ। ऐसा नहीं है कि उस पंडित ने मुझे गलत बताया, वहाँ किसी भी पंडित से पूछते हैं तो यही उत्तर मिलता है। कुएँ के पास खड़े होकर देखने से पुरानी मंदिर की दीवारों के ऊपर बनी मस्जिद स्पष्ट दिखाई देती है। वास्तव में जिसे ये पंडित शिवजी कह रहे हैं वो एक शिवलिंग था जिसे औरंगजेब ने ज्ञानवापी कुएँ में फेंक दिया था। यदि सही में महायोगी शिवजी होते तो उस विदेशी आक्रांता औरंगजेब और उसकी अत्याचारी सेना को देखते ही दे, देखते नष्ट कर देते, किंतु महायोगी शिव जब थे तब थे। अब तो काशी के लोगों को ही शिव बनना था, किंतु वो तो ये सोच रहे थे कि जब शिव ही डरकर कुएँ में भाग गए तो वो क्या करेंगे। इस मूर्ति पूजा ने राष्ट्र के लोगों में कायरता और आलस्य का संचार करने के अतिरिक्त कुछ नहीं दिया है। मथुरा, काशी, थानेसर, प्रयाग, हरिद्वार, सोमनाथ आदि सभी धार्मिक स्थलों पर कत्लेआम हुए और अपार धन संपत्ति लूट ली गई, किंतु हिंदुओं ने इस बुराई को अब तक नहीं छोड़ा और अब तो इस अब तो साई जैसे मुस्लिम को भी भगवान बना बैठे हैं। यदि श्री राम, श्री कृष्ण, शिव जी जैसा कोई होता तो निश्चित रूप से दुष्ट इतना साहस नहीं कर पाते, किंतु लोग तो मूर्ति को ही श्री राम, श्री कृष्ण और शिव जी समझ बैठे और परिणाम सबके सामने है। इन ऐतिहासिक घटनाओं को इतिहास से संबंधित अध्याय में विस्तार से लिया जाएगा। आज मक्का मदीना मूर्ति पूजा का सबसे बड़ा केंद्र बना हुआ है, जहाँ जहाँ अठावन देशों के लोग एक मूर्ति को शैतान कहकर पत्थर मारते रहते हैं। यदि आज आर्य लोग उसी एक सृष्टि के बनाने वाले ओम थ्रीम को ही ईश्वर माने और अन्य सब त्याग देवे तो निश्चित रूप से सारे संसार को इनकी एकता और ताकत के सामने नतमस्तक होना पड़ेगा। किंतु यह कार्य वर्तमान में तो संभव दिखाई नहीं दे रहा है। मूर्ति पूजा के पक्ष में कुछ लोग थोथी थोथी दलीलें देते हैं। वे घोर स्वार्थी व नास्तिक है तथा अनीति के पक्षधर व मानवता के कट्टर दुश्मन हैं। जिस प्रकार उल्लू को दिन पसंद नहीं होता, चार चोरों को उजेल उजेली रात पसंद नहीं होती, इसी प्रकार स्वार्थियों को मूर्ति पूजा का खंडन पसंद नहीं होता। कुछ धर्मप्रिय सच्चे लोग भी सत्य बताने वालों को धर्म खत्म करने वाला तक कह देते हैं और कहते हैं, जो चल रहा है चलने दो। अतः हमें उन भूलों से बचना होगा जिनके कारण आर्य देश गुलाम हुआ। मंदिरों को तोड़ा गया, धन लूट लिया गया, मंदिरों की मूर्तियों को मस्जिदों की सीढ़ियों में चुनवाया गया, स्त्रियों को दो दो कौड़ी में अरब के बाजारों में बेचा गया। महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने अपने अमर ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में मूर्ति पूजा की सोलह बड़ी हानियाँ को हानियों को विस्तार से समझाया हुआ है। इस विषय पर उस अतिरिक्त अतिरिक्त जानकारी को पढ़ना भी विशेष लाभकारी है। अतः वेद विरुद्ध मूर्ति पूजा को छोड़कर वैदिक ईश्वर जो निराकार, सर्वव्यापक, सर्वांत सर्वांतर्यामी, सर्वशक्तिशाली वह एक है, उसी उसकी मिलकर सभी लोग प्रति प्रतिभू प्रतिपूर्वक योगाभ्यास के द्वारा उपासना पूजा करें। जब सब एक ही ईश्वर को मानेंगे, सबकी एक ही भाषा तथा एक ही लक्ष्य होगा, तभी उन्नति संभव है, अन्यथा कुछ हाथ नहीं लगेगा। अंत में अपनी लिखी एक कविता द्वारा इस विषय पर अपने भावों को शब्द दे रहा हूँ। झाड़ कंकड़ भूत खंड खंडहर के हमें भय कहा खा रहे हैं। नित्य नूतन मोक्षदाता पंथ बनते जा रहे हैं। कौन समझाएगा हिंदू उठ खड़ा हो चल डगर, बच जाएगा तो अकेला ताक में बैठा अगर। विभत्स अत्याचारों का इतिहास दोहराया जाएगा, बच नहीं पाएगा हिंदू वो समय फिर आएगा। कहे राहुल आर्य हिंदुओं से यदि यूँ ही सम, समय गवा गवाएगा, धर्म रक्षा तो छोड़िए परिवार सुरक्षित ना रह पाएगा।
आज आप देश के किसी भी कोने में चले जाइए, आपको केवल चरित्रहीनता ही दिखाई देगी। पूर्व पश्चिम पश्चिम उत्तर दक्षिण किसी भी दिशा में छोटे से बड़े लोगों आदि सभी में पाप ने जड़ बना ली है। जैसे मक्खी शहद में डूब जाती है, वैसे ही राष्ट्र पाप में डूबा हुआ है। जैसे मक्खी शहद में डूबकर मर जाती है, वैसे ही राष्ट्र भी मृतप्राय हो चुका है। चारों ओर राक्षसी प्रवृत्तियां फैली हुई है तथा दुष्ट अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। पाप कर्म तो इस स्तर पर पहुंच चुके हैं कि मात्र दस रुपए के लिए हत्याएं हो जाती है। व्यापारी व्यापार में लूट रहा है, दुकानदार दुकान से लूटा लूट रहा है, नौकरी वाला भ्रष्टाचार कर रहा है, राजनीति वाले देश लूट रहे हैं, अध्यापक विद्यार्थियों को लूट रहे हैं, डॉक्टर बीमारों को लूट रहे हैं। चारों ओर लूट तंत्र कार्य कर रहा है।